दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, आईजीआईएमएस में कोरोना मरीजों का होगा फ्री में इलाज, सीएम नीतीश ने किया बड़ा ऐलान। बिहार में कोरोना से तबाही के बीच राज्य सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ऐलान किया है कि राजधानी पटना स्थित इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में कोरोना संक्रमित सभी मरीज का इलाज मुफ्त में किया जाएगा, यानी कि मरीजों को एक रुपया भी नहीं देना पड़ेगा। आपको बता दें कि जिस तरीके से राज्य में कोरोना मरीजों की तादाद बढ़ रही है, उस हिसाब से राज्य सरकार की ओर से उठाया गया ये बड़ा कदम सराहनीय माना जा रहा है। दो महीने फ्री में अनाज देगी मोदी सरकार, पाँच किलो चावल और पाँच किलो गेहूं बिना पैसे के बांटा जाएगा। कोरोना महामारी के बीच मोदी सरकार ने एक बड़ा ऐलान किया है। केंद्र सरकार ने पिछले साल की तरह इस बार भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत जरूरतमंद परिवारों को फ्री में अनाज देने का निर्णय लिया है। अगले महीने मई और जून तक गरीबों को पाँच किलो मुफ्त में अनाज दिया जाएगा। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मिलने वाला यह अनाज कोरोना संकट के दौर में उन्हें भुखमरी से बचाने में मदद कर सकता है। देश भर में तकरीबन करीब 80 करोड़ लोगों को बिना पैसे के अनाज दिए जाएंगे। बड़ी खबर, राज्य में बस, ऑटो सहित पब्लिक ट्रांसपोर्ट में पान तंबाकू खाना पड़ेगा महंगा, देना होगा जुर्माना। बिहार में कोरोना वायरस की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए सरकार ने एहतियातन कदम उठाए हैं। इसी क्रम में परिवहन विभाग ने ऑटो, बस और ई रिक्शा में यात्रा करने वाले लोगों के पान, तंबाकू, खैनी और गुटखा खाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। विभाग का कहना है कि नियम न मानने वाले लोगों को भारी जुर्माना देना पड़ेगा। विभाग ने सभी जिलाधिकारियों और पुलिस अधीक्षकों को आदेश का कड़ाई से पालन करवाने के लिए निर्देश जारी किया है। विभाग की तरफ से जारी आदेश के अनुसार यदि कोई बस, ऑटो सहित किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में यात्रा के दौरान गुटखा, पान और तंबाकू खाते हुए पकड़ा जाता है तो उसे भारी जुर्माना देना पड़ेगा। इसके अलावा आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। बिहार में 18 से 44 साल के लोगों को लगाई जाएगी कोविशील्ड वैक्सीन, सरकार ने दिया पहला ऑर्डर। केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में बड़ा फैसला लेते हुए पूरे देश में एक मई से 18 से 44 साल तक के लोगों का टीकाकरण शुरू करने की घोषणा की है। बिहार सरकार ने टीकाकरण कार्यक्रम को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। बिहार सरकार ने फैसला लिया है कि टीकाकरण कार्यक्रम के तीसरे चरण में 18 से 44 साल तक के लोगों को कोविशील्ड वैक्सीन लगाई जाएगी। इसकी जानकारी स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने दी है। उन्होंने बताया कि सरकार ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को अपना पहला ऑर्डर दे दिया है। प्रत्यय अमृत ने कहा कि बिहार में 18 से 44 साल तक के लोगों का वैक्सीनेशन करना बड़ी चुनौती है। अब बिहार में भी शुरू होगा संपत्ति स्वामित्व योजना, 24 अप्रैल को पीएम मोदी करेंगे शुभारंभ। जी हाँ, बिहार के लिए एक अच्छी खबर है। आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के बाद अब बिहार में भी संपत्ति स्वामित्व योजना की शुरुआत होगी। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 24 अप्रैल को इस योजना की लॉन्चिंग करेंगे। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस समारोह के मौके पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसे लॉन्च किया जाएगा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, पंचायती राज मंत्री, भूमि एवं राजस्व मंत्री और संबंधित आला अधिकारी ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे। बिहार के सरकारी आईटीआई संस्थान में खाली पड़ी है 2500 सीटें। कोरोना की वजह से बिहार के आईटीआई की सीटें भी नहीं भर सकी है। कोरोना के चलते बीच में ही काउंसलिंग रोकनी पड़ी है। राज्य के सरकारी आईटीआई कॉलेजों में करीब 2500 सीटें खाली है। बीसीईसी ने खाली पड़ी सीटों के लिए आवेदन भी मांगा था, लेकिन बीसीईसीबी ने कोरोना संक्रमण के कारण काउंसलिंग प्रक्रिया रोक दी है। काउंसलिंग कब होगी इसकी कोई जानकारी अब तक बोर्ड ने जारी नहीं की है। ऐसी स्थिति में काउंसलिंग करना भी उचित नहीं है। वहीं बिहार के प्राइवेट आईटीआई कॉलेजों में भी करीब 3500 सीटें खाली है। अब तक आईटीआई में सत्र 2020-21 की एडमिशन प्रक्रिया समाप्त हो नहीं हो पाई है। बिहार में 18 साल से ऊपर के लोगों के मुफ्त टीके पर खर्च होंगे करोड़ रुपए, भुगतान पर काम कर रही है सरकार। जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इसी बीच हाल ही में राज्य सरकार ने 18 से 45 की उम्र के लोगों को मुफ्त वैक्सीन देने का ऐलान किया है। इन सभी को 1 मई से शुरू हो रहे तीसरे चरण में टीका लगाया जाएगा। माना जा रहा है कि इस पर सरकार लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी। कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की थी कि 18 से 45 आयु वर्ग के सभी व्यक्तियों का राज्य में मुफ्त टीकाकरण किया जाएगा। सरकार ने यह घोषणा तब की जब केंद्र सरकार ने 18 से ऊपर के सभी लोगों को टीकाकरण कवर प्रदान करने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि 18 से 45 आयु वर्ग के टीकाकरण कार्यक्रम का खर्च राज्य सरकार को वहन करना। बिहार में नहीं थम रही है कोरोना की रफ्तार, एक दिन में मिले बारह हजार छह सौ बहत्तर नए संक्रमित। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण का एक नया रिकॉर्ड शुक्रवार को बना है। एक दिन में बारह हजार छह सौ बहत्तर नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। राज्य में एक दिन में एक लाख आठ हजार एक सौ सैंतालीस सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना संक्रमण की दर ग्यारह दशमलव इकहत्तर फीसदी रही है। पिछले 24 घंटे में जहां छह हजार सड़सठ संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए, वहीं चौवन संक्रमित मरीजों के इलाज के दौरान मौत हो गई है।
राज्य में कोरोना संक्रमित सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर छिहत्तर हजार चार सौ उन्नीस तक पहुंच गई है। वहीं राज्य में संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर अभी उन्यासी दशमलव अट्ठाईस फीसदी रही है। बड़ी खबर, बिहार में कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा स्थगित। जी हां, केंद्रीय चयन परिषद बिहार पुलिस की ओर से 7 मई 2021 को आयोजित होने वाली चालक सिपाही भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा स्थगित कर दी गई है। कांस्टेबल ड्राइवर पीईटी की नई तिथि बाद में जारी की जाएगी। सीएसबीसी के नोटिस के अनुसार राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए अगली तिथि तक स्थगित की गई है। पप्पू यादव ने ढाई दर्जन से ज्यादा कोरोना मरीजों को दिया ऑक्सीजन सिलेंडर, कहा जरूरतमंदों को ऑक्सीजन उपलब्ध कराएगी। बिहार में कोरोना कर चुका है, चारों तरफ त्राहिमाम मचा हुआ है। जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने आरोप लगाया कि बिहार में ऑक्सीजन और आवश्यक दवाओं की ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। ऑक्सीजन और दवाओं के अभाव में लोग मर रहे हैं। लोगों के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर की व्यवस्था करने के लिए जन अधिकार पार्टी प्रतिबद्ध है। कल 30 से ज़्यादा कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन सिलेंडर दिया गया। पार्टी कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिहार सरकार पर हमला बोलते हुए पप्पू यादव ने कहा कि जो सरकार अपने नागरिकों के लिए ऑक्सीजन और दवाओं की व्यवस्था नहीं कर पाए, उसे एक मिनट भी सत्ता में रहने का अधिकार नहीं है। कोरोना संकट के दौरान बिहार में फोन पर निःशुल्क ले डॉक्टरी सलाह, जदयू ने जारी की इकतालीस डॉक्टरों की सूची, जाने मोबाइल नंबर। जी हां, जदयू राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह और प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा के निर्देश अनुसार चिकित्सा प्रकोष्ठ ने कोरोना संकट के दौरान फ्री टेली कंसल्टेशन के लिए इकतालीस डॉक्टर की सूची गुरुवार को जारी की है। इसके साथ ही पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने कहा कि कोरोना काल में जदयू जनता के साथ खड़ी है। वहीं जदयू चिकित्सा प्रकोष्ठ दक्षिण बिहार के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सुनील ने कहा कि उनका प्रकोष्ठ सामाजिक सरोकार के लिए प्रतिबद्ध है। जिन डॉक्टरों की सूची जारी की गई है उनमें से कुछ डॉक्टर जैसे अशोक कुमार, जिनका mobile number nine four three one zero nine four eight three five, doctor Prakash Sinha nine four three one zero six two six four zero, doctor Amresh Kumar eight zero eight four nine double three nine three two, doctor Mayank Kumar seven nine zero three zero nine two nine six three, doctor Rajiv Ranjan Sinha double nine seven three five one six zero three two, doctor Rajkumar Prasad nine five four six seven eight three four two nine. ये सभी 10 बजे से लेकर 2 बजे दिन तक उपलब्ध रहेंगे।
बिहार बोर्ड ने डीएलएड कंपार्टमेंटल के साथ तीन परीक्षाएं अगले आदेश तक कैंसिल की। जी हां, बिहार बोर्ड ने कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर छात्रों के हित में तीन परीक्षाओं को निरस्त कर दिया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि कोरोना महामारी से वर्तमान की स्थिति काफी खराब हो गई है। विषम परिस्थितियों में अप्रैल और मई में होने वाले तीन परीक्षाओं को अगले आदेश तक के लिए निरस्त कर दिया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जिन तीन परीक्षाओं को निरस्त किया है उसमें डीएलएड विशेष परीक्षा 2020, इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा 2021 तथा माध्यमिक कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा शामिल है। राज्य में अगले दो दिन बढ़ेगा तापमान, फिर होगी बारिश। जल्दी जल्दी मौसम बदलने से बीमार हो रहे हैं लोग। जी हाँ, राज्य में अगले दो दिन अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री बढ़ने के आसार है। दरअसल एक बार फिर प्रदेश में पछुआ हवा चलनी शुरू हो गई है। उधर झारखंड में सक्रिय चक्रवात के कारण दक्षिणी बिहार में एक दो स्थानों पर बिजली चमकने के साथ साथ गरज के साथ हल्की बारिश का भी अनुमान है। आईएमडी पटना के मुताबिक इससे मौसम में कोई खास उलटफेर होने की संभावना नहीं है। आईएमडी पटना की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक 21 अप्रैल से पुरवैया हवा एक बार फिर चलने लगेगी। बिहार में ढाई लाख लोगों को रोजगार देगा एनएचएआई। 400 सड़क परियोजना में काम कर रहे हैं 6000 मजदूर। राज्य में मुख्य सड़कों के निर्माण की इस समय चल रही करीब 400 परियोजना में करीब 6000 श्रमिक काम कर रहे हैं। इसके अलावा भी बाहर से आने वाले श्रमिकों को रोजगार दिलाने के लिए पथ निर्माण विभाग तैयारी कर रहा है। वहीं केवल एनएचएआई राज्य में अपनी करीब 11,000 किलोमीटर की लंबाई में सड़क निर्माण परियोजना पर काम शुरू होने के बाद करीब ढाई लाख लोगों को रोजगार देने का दावा कर रहा है। सूत्रों का कहना है कि कोरोना संकट के कारण अन्य राज्यों से बिहार लौटने वाले श्रमिकों को रोजगार देने की सरकार तैयारी कर रही है। इसी के तहत पथ निर्माण विभाग भी तैयारी में जुटा हुआ है। राज्य में मजदूर को 10 लाख का लोन, जिसमें 5 लाख माफ, रोजगार शुरू करने के 12 माह बाद चौरासी किस्तों में देने होंगे 5 लाख। पोर्टल पर दर्ज करा ले अपना नाम। सीएम नीतीश कुमार ने बिहार के बाहर रहकर मजदूरी करने वालों से अपील की है कि वे चाहे तो वापस आ सकते हैं। सरकार उनके हुनर के मुताबिक उन्हें रोजगार करने के लिए लोन उपलब्ध कराएगी। ग्रामीण विकास मंत्री ने प्रवासी मजदूर को जॉब कार्ड देने की बात कही है। स्किल्ड मजदूरों को रोजगार के लिए श्रम विभाग भी तैयारी कर रहा है। श्रम विभाग के मंत्री जीवेश कुमार ने बताया कि दूसरे राज्यों से आए साढ़े नौ लाख लोगों को पंचायत स्तर पर स्किल मैपिंग कराई गई है, वो चाहे तो लोन लेकर अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं। मजदूरों को राज्य सरकार स्वयं का व्यवसाय करने के लिए 10 लाख रुपए का लोन मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के माध्यम से देने का काम कर रही है, ताकि आने वाले मजदूर अपने हुनर और कौशल के माध्यम से अपना व्यवसाय कर बिहार के अन्य और लोगों को भी रोजगार देने का काम करे। इस योजना के तहत पाँच लाख की सब्सिडी मिलेगी। लोन लेने वालों को पाँच लाख रुपए ही लौटाने होंगे, वह भी रोजगार शुरू होने के 12 महीने बाद चौरासी आसान किस्तों में। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।